सक्सिजान की यूट्यूब चले में आपका स्वागत है यहां पर एक खुशखवरी है रीट एक्जाम 2021 से सम्बंदीत अगर आप अभी तक आवेदन नहीं किये थे मतलब चार फरवरी 2021 तक लाश्ट डेट था अगर आप आवेदन नहीं कर पाये थे आप रेश्टेसन नहीं क गई है तो यहां पर आप देखिए जो डेट बढ़ाई गई आपका जो 4221 था मतलब चार फरवरी 2021 उसे यहां पर 19 फरवरी 2021 तक कर दिया गया है और फिर पेमेंट लाश्ट डेट वहीं रहेगा कंप्रिट फार्म लाश्ट भी वहीं आपको निस दो जारी की सी रहेगा यहां पर आपको करेक्शन डेट दिया गया है 22-25 फरवरी तक आप करेक्शन कर सकते हैं अगर कुछ फार में दिक्कत होती है एक्जाम डेट जो है वही रहेगा 25-4-2021 एड्मिट कार्ड आपका जो है 14-4-2020 को अवेलेवल हो जाएगा लेकिन यहां पर बात कर लेते हैं जो लगबग आप जान लीजिए 15 दिनों के डेट बढ़ा दिया गया जिन दोस्तों ने जिन भाईयों ने रिश्टेशन नहीं कर पाये थे किसी कारणवस तो उनको एक और मौका दिया गया है राजस्थान सरकार दोरा कि वह अपना फार्म फिल कर सकते हैं जो चात्र भी आनला फर्वर तक फार्म कंप्रीट करनेक डेट थी उस डेट को हटा कर नौ तारिक से आपको मौका दिया जाएगा ने रिश्टेशन करने के लिए अनौ से लेकर 19 तक आप फार्म कंप्रीट कर सकते हैं तो इस बात का ध्यान दिजिएगा ज्यादा ट्राइक जो तो नहीं आप आप वाइप से ही फिल कर सकते हैं एक बात आप ध्यान दिजिएगा अगर आप चार तारिक के पहले अर्चार दाय संपरें कीये हैं तब आपको फार्म 8 फरुद हो जाई कि तक ही कंप्रीट करना यह मत सोचीगा कि फार्म डेट या लाश्ट कंप्रीट फार्म डेट बढ़ाया है तो इस बात को अभ्यान दिएगा वरना आप से चूक हो सकती है आई हम बात कर लेते हैं किस तरह के बतलाव किये गए यहां पर आप देख सकते हैं तो यहां पर आप साफ साफ देखी लिखा गया जिन भीरतिन अभी तक अंलाइन रिष्ट्रेशन नहीं करवाया उनके लिए दिनांग 92221 रिष्ट्रेशन है तो लिंक उपलब्द होगा अभी लिंक नहीं उपलब्द हैं लेकिन नीचे देखिए लिखा गया जिनकी फीच 422 दोजाकी तक जमा हो गई है वे दिनांग 822 दोजाकी तक आवेदन फाम भर दें यह उनके लिए निर्देश है इस बात को अब ध्यान दीजिए अगर आप रिष्ट्रेशन कर चुके हैं तो आप फाम अपना कंप्रेट कर लिजिए आठ तक आपको मौकर नहीं दिया जाए झाल